हालो डियर इस्टुडेंट्स मैराज कुमार दुबंसी आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ पीवी आरे स्टडी में जैसा कि आप जानते हो आपकी नायंत की मैच चल रही आपका पहला नंबर सवाल है कहरा कि आकरती 6.13 में यह आपके बुक में ऐसा लिखा इसल cd तो बच्चा देखो यह रेखा है ab और यह क्या है cd यह बिंदु कहां पर काड़ती है ओपर पर तिछेट करती है यानि कि इंटरसेक्ट करती है ओपर आगे क्या कहता है कि रहा कि ये दी AOC AOC मिंस AOC यानि ये कोड ध्यान देना AOC इतने कोड की बात हो रही है और धन B O E B O E ध्यान से सुनो B O E यानि ये कोड और ये कोड ये कोड दोनों जुड के कितना है 70 है कह रहा है इसमें इतना ही नहीं और भी कह रहा है यदि B O D बराबर 40 तो बच्चा B O D का मतलब B O D यानि ये कोड कितना है 40 इतना दिया है तो कह रहा है कि B O E और परतिवर्थी C O E ग्यानत कीजिए तो B O E कहा है ये B O E इसको पूछ रहा है आप कहोगे ये तो उपर दिया है ये दिया नहीं है उपर कह रहा है इन दोनों के योग करने पे 70 राता है तो इसको निकालो उसमें से कितना है ये पूछ रहा है बाकि AOC कहीं नहीं पूछ रहा है इसका परतिवर्ति पूछ रहा है COE यानि यह कौन नहीं पूछ रहा है इसका परतिवर्ति पूछ रहा है जैसे मैंने आपको supplementary कंप्लिमेंटरी बताया था पीछे का वीडियो नहीं देखे हो तो देख ले ना जहाब मैंने कांसेप्ट सिखाया था ठीक है तो पहले उसको निकालोगे तब परतिवर्ति कर पाओगे ना जैसे एक छोटा सा एक्जांपल जान लो अगर आपको कहा जाए किसी भी संख्या का मतलब बिलोम ग्याद करना उल्टा ग्याद करना तो पहले आप उस संख्या जानोगे तब बिलोम करोगे ना तो वैसे क्या करना है इसका परतिवर्ति करना है पहले आप इस कोण को निकालोगे तब इसका परतिवर्ति करोगे है ना चलिए अब कुछ कांसेप्ट के अकॉर रेखा IB, पर अगर आप ध्यान दो, आपको यहाँ पर बहुत की दिखेंगी कैसे है, यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूं, ध्यान दे, कैसे अच्सा ना, जैसे देखो, रेखा AB पर ध्यान दो, A, O, C बन रहared na B, B पर ये बन रह blev वह 있나 1 को ये बन रहे 2 को ये बन रहılar 3 को बन रहे की निए मन रहे बन रहे न यानि हम लिख सकते है को干 दो कोण R A, O, C प्लस ये कोण होगया 0 cog और इसमें एक कोण बन रहा surveillance B, O, E भाई, B, O, E यह भी तो इसी रेखा के उपर है बन रहा है ना यानि यह जो ए भी है इसके उपर देखो तीन कौण है कि नहीं भाई एक कौण यह है एक यह है तीनों जोड़ लो बी ओ ये तो ऐसे भी दिया था लेकिन इसमें एक और है कौन है सी ओ ई लिखो दन सी ओ ई ये बराबर एक्सोसियंस आप कहोगे एक्सोसियंस कई से आएगा मैंने आपको रैखी की यूगम पढ़ाया है कि एक ही रेखा पर बने हुए जो कौन होते हैं वो रैखी की यूगम ब आते हैं तो मतलब वो उनका मान एक्सोसियंस होता है यह आप जानते हो यह जानते हो चलो मामला हलो गया बहिए यह देखो मान दिया है नव यह यह से निकालो के एंगल सी ओ यी बराबर तो 180-70 यानि आपको आएगा कौन COE वराबर 110 कितना आएगा बच्चा 110 यानि 110 डिग्री इसे आप लिख सकते हो 110 डिग्री लेकिन अभी हमें यह नहीं पता और यह नहीं पता चलो इतना बात पक्की होगा इसको नोट कर लो इसमें पूछा क्या क्या था वो भी ध्यान देना और वो चीजें बहुत ही कंसेप्ट से समझो इमानदारी से इतना हो गया अब अगले आगे देखो जो बच्चे नहीं लिखे वीडियो पीछे करके देख ले मैं आगे से हट गया हूँ कुछ सिकेंड के लिए आप इनको उतार लो हो गया इतना हो गया चलो नहीं देखा तो वीडियो थोड़ा पीछे करो और उतार लो यहाँ पर दो रेखाए थी एक पर मैंने सारा मामला हल कर दिया अब दूसरे पर करेंगे हाँ लेकिन उसके पहले हमें कौन सा कौन मिला है सी ओ इ मिला है न तो हमें सी ओ इ पर्तिवर्ति निकालना था पर्तिवर्ति सी ओ इ तो पहले हम इसका पर्तिवर्ति निकालना था पर्तिवर्ति निकालना था जैसे supplementary, complementary पढ़े थे तो मैं पर्तिवर्थी बताया था, reflex ना, बच्चा ये जान लो, किसी भी angle का पर्तिवर्थी निकालने के लिए, आप ऐसे लिखोगे, पर्तिवर्थी COE बराबर, पता है आपको क्या करोगे, उस कोण का मान जितना है, जैसे COE का मान 110 सभी आया है, उस का पर्तिवर्थी आ जाएगा, ये अपने दिमाग में रख लो, तो ये आपका पहला अंसर आ गया, जो इसमें दो चीज पूछा था, ये भी कोण निकालना है, अब इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम चलेंगे अगली रेखा पर, चलो, अब लिखो रेखा, CD पर रेखा, CD पर, लिखो बच्चा जल्दी लिखो, रेखा, CD पर, अब मुझे ये बताओ, रेखा CD पर क्या क्या बनना, जल्दी से सभी बच्चे मुझे क्लियर करके बताओ, रेखा CD पर क्या क्या बनना, बच्चा, देखो आप यहां पर दियान दो, तो रेखा CD पर क्या क्य और यहां बना रहें ना कि नहीं हम बना रहे नो छो कि क्या क्या होगा कोड कोड को Pike प्लस सी ओ यानि यह कोड़ी को दसवाला प्लस कोड़ बी ओ ए प्लस कोड़ बी ओ डी कौन सा बच्चा बी ओ डी इकल वाने टी क्यों निचलिक लेना रैखी की यूगम यह रैखी की यूगम यह रैखी की यूगम बनाते हैं इसलिए अब आपको सारे मान दिये गया है सिर्फ बी ओ यह नहीं दिया गया है इसका मान एक्सोदाफ है रख लो एंगल बी ओ ए और प्लस इसका मान 40 है बिज़ा चालिफ दिया है एककोल एक्सोशी कर लो सबको है 180 यह इधर जाएगा मानेज ओजाएगा और यह 40 इदर जाएगा मानेस हो जाएगा यानी हम एक-एक को भेजेंगे पहले 40 दर द्रयाओ 40-110 यह चीज़ तो आप करी लोगे नीचे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा बता दो बच्चा देखो नीचे नहीं दिख रहा ना इसके आगे बस केवल आपको घटा लेना है आप जान जाओगे कितना आएगा मैं ऊपर बता देता हूं अगर ऊपर दिख रहा है तो थोड़ा जगा कि कमी ना इस वज़ा से देखो बच्चा यही आ रहा ना इसको जोड़ोगे माइनस माइनस जुड़ जाता है 110 में जब 40 जोड़ोगे तो 150 हो जाएगा तो बच्चा आप यह जान जाओ कि b o e equal कितना हो जाएगा भाई कितना हो जाएगा 180-150 ना यह हो जाएगा ना हो जोड़ोगे नोट कर लो जो बच्चा नहीं लिख पाए वीडियो को पीछे करके लिखेंगे तो फिर से उनको मिल जाएगा जो भी चीजे इसमें से डिलीट हुआ है कोई टेंसन की बात नहीं है और हाँ इक बात और बता दें बच्चा लोग आप सभी ध्यान से सुन लो जिन बच्चो को पूरा कलास करना है डिस्क्रेप्शन में नंबर दिये गए हैं उपर भी मैंने एक नंबर दे दिया इस पर कुश्चन नंबर आज सीकेंड आप देखोगे अगर आपनी बुक में आप खोल लो NCRT में तो आपको मिल जाएगा आकरती 6.14 में रेखाएं एक्स वाई और यम यन बिंदू ओ पर पर तिछेदित करती हैं रेखाएं एक्स वाई एंड यम यन ये बिंदू ओ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं आगे सुनो क्या कहता है यदि पी ओ वाई क्वल नब अबयांस है और A अनुपात B ये दो अनुपात तीन दिया है तो पूछ रहा है कि कौन C बताओ बच्चा क्या होगा वजया C बताओ C मतलब कहां है ये कौन सी मुसीबत है C कि देखो एक एक काम करके निकालेंगे पहले ध्यान से देखो हम करेंगे क्या सबसे पहले हम मान लेंगे कि माना A और B का जो अनुपात है या ऐसे लिख लो इतना हो गया अब यह अगर हो जाएगा तो यह आप जानते हो कि यहां से आप सभी समझ सकते हों क्या क्या हो जाएगा ए जुह हो दो एक्स हो जायागा कामान अनुपात लगाके और बी कमान क्या हो जायागा तीन एक्स इतना आपको समझ में आ रहा है इसको आप नोट करते चलो उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं यह आपका पहला पेज हो गया इतना हो गया देखो नीचे दो लाइन अभी मैं लिख सकता हूं तो आप लिखो कि रेखा एक्स वाई पर लिखो रेखा यक्स वाई पर देखो बच्चा रेखा एक्स वाई पर क्या है अगर हम ध्यान दें यहां पर फिगर में रेखा यक्स वाई पर तो यहां पर तीन कोण बन रहे हैं कौन बन रहें एक तो यह बी बन रहा है एक तो नीचे अगर आपको दिख रहा है कि नहीं बता दो चुकि मुझे संका होती है कि नीचे नहीं दिख रहा होगा तो यहां पर लिख सकते हो क्या लिख सकते हो कॉंड B और प्लस कॉंड A एंड कॉंड 90 अंस बराबर 180 हमने एक लाइन सार्ट कर दिया है हम चाहते तो इसको ऐसे लिखते कॉंड X O M प्लस कॉंड M O P प्लस कॉंड O P Y या फिर P O Y तो सब को जोड़ते एक सार्ट कर दिया ऐसा क्यों हुआ 180 की उउँआं पता है तो सभी कोंड एक ही रेखा पर बने होते हैं तो क्या होते हैं इंको लिख लिए बच्चे तो मैं इंको मिटा रहा हूं इनको मिटा के मूपर चलूंगा दया देना जो बच्चे नहीं लिखे हैं इनको लिख लें ध्यान दें और लिखें जल्दी से चलिए देखो मैंने दो तीन लाइने उपर मिटाई हैं आप वीडियो थोड़ा था पीछे करोगे तो आपको फिर से दिख जाएगा जो मिटाया गया है अब देखो भी धन ए बराबर धन ये 90 और बराबर 180 अभी मैंने माना था उपर वीडियो हलका पीछे करो दिख जाएगा ये जुड़ जाएगा पांच एक्स बराबर 90 हो जाएगा इक्कोल 180 हो जाएगा यहां से आप 5 एक्स निकालोगी आपको पता है 180 माइनस 90 होगा एक्स बराबर ये 90 बटा 5 होगा ब बेसिक मैथ जॉइन करो PVR study की जीरो लेबल मैथ उपर नमबर दिया गया इस पर मैसेज करो फोन करो ठीक है चलिए इतना कर लिए एक्स के मान आ गए यानि एक्स के मान आ गए तो हम मान निकाल लेंगे ए और बी के हमारे मान किलियर हो जाएंगे चलो ठीक है इतना हो गया तो अब मैं मिठा सकता हूँ अब नीचे आप लिखोगे जिक हों रही अन् Cohi ligne घ्र आता था चैनल अ एपर दो योई 3x यह था आपने देखा था तो यह 3 गुड़ा 18 हो जाएगा इकल 4 अनल्स हो जाएगा कितना हो जाएगा भाईया 54 यह आपका 54 डिग्री हो गया इतना हो गया के लिए आप सबी लिखते चलो फटाफट बताते चलो नहीं समझ में आएगा तुरंत बताना यह xy पर हो गया किस भी दिया है यह बड़ा वाला हं हम इस ऐह हम निकालना यहां पर निकलना है यहां पर चैवल्म बन रहें और एक प्राण बन देखो हम मिटा दो जो बच्चे मिटाना चाहें मदलब हो गया चलो उपर मैं मिटा रहा हूं नहीं लिख पाए थोड़ा बीडियो पीछे करके लिखो नहीं लिख पाए पीछे करके लिखो आप लिखो रेखा ऐम यन पर भाई रेखा एक्स वाई पर सब हो गया अब यम यन पर यम और ये ले लो सिदी सीदी रेखा तो आपको क्या मिलेगा आप देखो कौण कौन सा भाई एक तवर और ये O और Y ये कोण और ये कोण बनाए न भाई ये रेखा लोगे तो इसके इधर ये बना ये बनाए दो कोण बने हैं तो ये 54 अंस प्लस कोण सी इक्वाल 180 अंस होगा क्यूं होगा क्योंकि ये कोण सी है ये 54 है दोनों को जोड़ेंगे 180 होगा 180 क्यूं होगा क्योंकि ये रेखी की यूग मों बनाते हैं क्या करते हैं रेखी की यूग मों बनाते हैं रेखी की यूग मों मैंने इसलिए पढ़ाया था समझ गए तो एक एक पॉइंट लिखते चलो मैं जादा आगे नहीं भागूँगा तो सी बराबर करोगे बच्चा 180 से 54 घटाओगे आपको पता है घटाना सब जानतों 126 अंस आएगा यह क्या हो जाएगा सी कमान हो जाएगा अगर कोई डाउट है तो आपनी से अंकोच पूछो यह 26 अंस कमाना आगया 126 तो इस तरह से आपका यह सवाल खतम हो गया अगर आपके मन में कोई भी डाउट है आप पूछ सकते हैं तो तीन सवाल तक आपने कर लिया है पैना दूसरा मैंने बता दिया तीफरा आपके लिए हो मुर्ग था उसको ट्राई करना फिर बताना चौथा सवाल है आकरती 6.16 में यदि एक्स प्लस वाई इक्वल वाई फ्लस जेट तो सिद्ध कीजिए ए ओ बी एक रेखा है भीया कहरा कि आकरती जो दी गई है ये फिगर इसमें कहरा है कि एक्स प्लस वाई यानि ये कोण एक्स और ये कोण वाई दोनों को जोडने के बाद में जो आता है वो य प्लस जड़ के बराबर आता है व इसको एक रेखा सिद्ध करना जहां मैं हात रखाऊ ऐसे एक रेखा लेकिन इसको हमें इपरोब करके दिखाना है चलो बहुत आसान है बहुत से बच्चे मारे साथ जुड़े में उनका नाम नहीं बोलना हूं जो से प्रियंका जुड़ चुकी है आकरती और दुरूब उजाला और कौन-कौन है बाई प्रयांसू तो मैं नाम नहीं बोल रहा हूं तो इसका मतलब इनी की पढ़ना नहीं है ध्यान से बढ़ना अचाना नहीं कहीं देखो गीवेन मनलब दिया है सबसे पहले हमें ये चीज तो दिया है ठीक है हम सबी जानते हैं दिया हमाने लिख लिया दूसरा नमबर आप एक बात यहां पर और देखो अगर हम चारो कोणों को जोड़ दें तो हमारा ये कुछ मिला के इसे बन जाएगा पूरा पूरा गोल इसे बन जाएगा ना यानि हम कॉण एकस प्लस वाई धन ये डेवलू प्लस जड़ सब जोड़के 360 लिख सकते हैं वह 360 क्यों होता है क्योंकि एक संपुरुन कोण बन जाएगा ये एंगल होगा और कंपलेट एंगल 360 का होता है इसे हम कर सकते हैं ये इसका परमी ये तिरभूज का ओ सरी एक परकार से आप बोलें तो कि किसी भी चतुरभूज अगर बोलें यहां पे तो फिलहाल चतुरभूज तो नहीं बन रहा है लेकिन हां आपको ये चीज बता होना चाहिए कि कोई भी आपको याद रखना है तो इसी बेस पर हम चलें तो हम पता है कि डावलू प्लस जेड़ जो है वह एक्स प्लस य के बराबर है तो बच्चा हम यह एक्स प्लस वाई ऐसे लिख सकते हैं अब बोलो लिख सकते हैं इसमें कुछी को कोई आपती नहीं होनी चाहिए ना लिख स साथ final ने इसमें से टूगत लिंघ बड üzer के एकस प्लस यृफ यृफ वाई इवारत फेरा आपको यहां से बात पता चल जाएएगी कि एकस प्लस ओय को कि लो जाएगा बच्चा एकस प्लस यृफ बड़ाबर हो जाएगा भूय का नीचे देखो लिखot रहा है उसके बाद हम आगे इसमें प्रस्टी करण लिखाते हैं ध्यान से देखो पूरा इंडे तक कलास देखना बिल्कुल बीच में टैंसन मत लेना कहीं मत जाना ना इसकिप करना नोट कर लो इसक्रीन सार्ट ले लो यह कहने वाली बात नहीं कि मैं बोलू इसक्रीन सार्ट ले लो तभी लोगे ठीक है तो बच्चा चलो आगे देखो आगे देखो क्या कहता है कौण एक्स धन कौण वाई इक्स और क्या हो रहा है यह रैखिक यूगम बना रहे हैं बना र रहा है कोण डायक्स और कोन भाई एक रहिंखी के यूगम यानिकि लीनियर पेर बना रहा है लिखो मैंने लिखूंगा कोणص और कोण भाई एक रहिंखी की यूगमं बना रहा है अगली यजिश में padres incarnation पीचे लिखो चुकि रैखिक यूगम एक सीधी रेखा पर बनता है रैखिक यूगम एक सीधी रेखा पर बनता है देखो बच्चा ये कोड वाई और ये यक्स ये दोनों मिला करके क्या कर रहे हैं वह ये दोनों मिला करके ये और ये रैखिक यूगम बना रहे हैं और चुक कि कौन X और कौन Y एक रेखी गुखम, एक लिनियर पेर बना रहे हैं और एक लिनियर पेर एक सीधी रेखा पर ही बनता है, अधा सिध्ध होता है कि A, O, B एक रेखा है, नोट कर लो जल्दी से यह आपका पूरा कोईश्टन हो चुका है, अगर आपके मन में कोई सवाल है, त अगर आप चाहते हैं कि इस तरह कि आपको बड़े बड़े वीडियो मिलें एक गंटा दो दो गंटा की तो आप उपर दीएगे नंबर पर संपरकन वीडियो और चुकि 6.1 में सिर्फ 6 सवाल है टोटल जिसमें लगबग 4 हो जोके हैं पांचवा चाटवा बचा है चलो पांचवा सवाल आई एक्सराइज 6.1 क्लाक 9 में कहरा कि आकृति 6.17 में पी ओ क्यू एक रेखा है तो कहरा कि किरण ओ और और किरण पी क्यू पर लंब है एक बार फिर से देखो इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा यह आकृति 6.17 का मतलब यह नीचे मैंने चितर बनाया है दिख रहा है इसी फिगर को देख करके अगर आप समझेंगे तो कुछ थोड़ा बहुत समझ में आएगा इसमें कहरा पी ओ क्यू एक रेखा है अब पी क्यू पर लमभी यह यार कीरन ओर इस पर लंभी ओक लम और क्या यह इंदर लंभी और को बीचमें ओंटनीं दूसरे यह डंद्र हो समocy के बीच संप आएगा और के यह विल्सचन में आगे क्या इन आगे क्शिद्ध है कि और ओ और के बीच में है और और के बीच में यानि ये और ये इसके बीच में कह रहा है कि एक अन्न किरण है जिसका नाम ओयस है ये देखो दिख रहा वए यह यदौश थे अभी सवाल के बारे में पढ़ रहे हैं इसमें अभी कुछ समय में नहीं आहरा लेकिन जो यहां पे हरा वो इसमें है इतना है ना आगे फिर क्या करा सिध कीजिए यानि आप प्रूब कीजिए अगर यह इतनी कंडिशन है तो क्या-क्या सिध करना है कि कौन आर ओ एस यानि आर ओ एस आपको कुछ समझ में आ रहा है यह कौन जो बीच में छोटा सा बना दिख रहा है यह वन अपान टू और QoS-PoS इतना हमें प्रूब करना है PoS मतलब आपको कुछ समझ में आ रहा है QoS यानि इन दोनों को घटाने के बाद क्या हो जाए हाफ हो जाए उसका चलिए इसमें जो कुछ दिया है पहले हम उसी के अधार पर कुछ थोड़ा बहुत आगे करते हैं हमें इसमें एक कॉण P-O-R 90 यह सीधा-फीधा देखो दिखETHE 30 जी जा आर देखो इधर देखे इसलेको करनका का पूरा बना रहा है कोड़े कॉण तो हम इसमें क्या लिख सकते है कि DT poor 90 है और q-o-r भी नबबма बाइधर साइड बेख लो क्यू ओर यह भी 90 है और पी ओर यह भी 90 है दोनों 90 है आगे देखो क्या कहता है वह भी चीज ध्यान दो आप अब इसमें अगला इस्टप देखी अगर आप यहां फे ध्यान से देखिए तो पी ओ आर जो पी ओ आर है इसके बीच में एक और किरण है ओ यह वह आपको दिख रही है लेकिन अगर हमें सीधा-सीधा यहां पर पी ओ आर लिखना है तो हम इसे ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना सब्सक्राइब आर ओ इस इसको लिख सकते हैं इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए यह बराबर कितना नब्बयान से पहले फिदिया था तो हम इसको नब्बयान से लिख देंगे इतना तो आप सभी को लगबग पूरा समझ में आ रहा होगा लेकिन यह भी ठ जादा समझ में आगा चूकी थोड़ा बिस्तार से हैं इतना हो गया इतना करने के बाद आप इसमें से आर ओएस का मान निकाल लीजिए क्यों क्योंकि हमें जो फाइनल में वैलू लाना उस पर नजर होनी चाहिए हमें लाइश्ट में आर ओएफ लाना बाकी और किसी को यहां से यानि यह इतना देखो अब यहां से अगर हम आर ओएस लिखेंगे आर ओएस तो सिंपल साही है नाइंटी उधर ऐसे ही रहेगा माइनस यह पी ओएस इसमें से घड़ जाएगा क्या होगा यह पी ओएस घड़ जाएगा और यह आपका एक्वेस्ट नमबर फर्ष्ट बन जाएंगे उसके बाद अगला जो उधर हाफ में 90 का कोंड बन रहा है उसको लेकर के हम एक नया ही कोईसन बनाएंगे और दोनों को जोड़ देंगे फिर हमारा जो सिद्ध करना वह आ जाएगा बहुत सिंपल सा है लेकिन देखने में थोड़ा सा यह कोंड ओन थोड़ा कश Q-O-R यानि हम इस चित्र में चलते हैं Q-O-R ये लेते हैं पूरा पूरा अब इसमें आपको क्या नजर आएगा Q-O-R में आपको पता यह भी नबबे है मने इसको नबबे लिख दिया इसके बाद इसके बाद क्या करोगे इसके बाद आपको पता है कि इसको हम दो पार्ट में तोड़ सकते हैं दो पार्ट में कैसे कैसे तोड़ सकते हैं देखो qor की जगा पे हम क्या लिख सकते हैं अभी जो हमारा एक equation आया था उसमें आपने क्या देखा था अभी जो समीकरन आया था उसमें क्या देखा था आपने qor की जगा पे हम इसको दो पार्ट साउट में तोड़के लिक सकते हैं इसमें अगर से लिख सकते हैं कि इसमें नहीं मिलेगा क्योंकि इदर तो मैं कुर्ण कोम नहीं है equal 90 यह हो गई कहानी आपकी same to same जैसे पहले ही question में हुई थी यहां से भया लोग आप क्या करोगे आर ओएस का मान निकालो तो जब आप यहां से आर ओएस निकालो गे तो क्या मिलेगा आपको पता है आर ओएस बराबर निकालो हो गई यह माइनस में ही रहेगा तो यह इधर साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा 90 और माइनस क्यू ओएस मैं एकदम भी डीटियल से आपको बता दे रहा हूं पूरा बिस्तार से इसमें कुछ भी मैं इधर दर नहीं कर रहा हूं मैंनस फॉन से दोनों तरफ मल्टिवल कर दो चुकि शुरू में मैंनेफ लगा है तो आपका फाइनल में हो जाएगा कॉट MROS इक्कोल हो जाएगा यह मैंनस हो जाएगा वह पलस हूज जाएगा तो जो अगर आपने नहीं लिखा है तो आपको equation first दिख जाएगा इसक्रीन पे चुकि हमारे पास इतनी जगा नहीं कि हम दोनों समीकरण एक साथ दिखाएं आपको तो इस वज़ा से मैंने दूसरा मिटा दिया है इतना लिख लिए चलिए आप समीकरण एक पलस समीकरण दो करने की बाद में आगे देखते हैं दोनों को जोड़ के दिखाते हैं आपको आप देखिए दोनों एक क्वेशन मैंने एक साथ लिख दिया है ये पहला समीकरण है ये दूसरा समीकरण है यह चुकि मैंने मिटा दिया था इसलिए मैं दोनों को लाके दिखाया हूँ आपको कुछ बच्चे कहते हैं को जल्दी मिटा देते हो तो वीडियो को रॉंक लिए करो आप लोग और उसका स्क्रीन साट ले लिया करो अगर आप लेफटाफ या कम्पीटर में देख रहें तो स्क्रीन साट लेने के लिए आप वो कौन सा बटन मैंने बताया था ना बिंडो और जो एप टोयल के दाहिनी साइट बटन होती है जिस पर पी रटी सी सी आरे से कुछ होता है उसको दबाएंगे तो स्क्रीन साट उसमें भी हो जाएगा ठीक है चलिए अब इनको दोनों को जोड़ोगे तो यह हो जाएगा आर ओएस प्लस आर ओएस को डार वेस प्लस आर ओएस इक्वल इनको सीधा-फीधा जोड़ो जैसे यह नबबे माइनस पी ओएस प्लस यह क्यू ओएस और माइनस का नबबे है तो इसको ऐसे लिख दो देखो भाई यह अब बड़ा ही नबबे कर जाएगा चुकि एक प्लस एक माइनस है यह दोनों जूड़के हो जाएगा टू और एंगल आर ओएस दो बार हो जाएगा चुकि दो बार एक समान कोंड दिया गया है तो दो आ जाएगा अब इसके बाद क्या होगा आगे देखते जाओ इधर क्या बच रहा है माइनस का पी ओ एस और प्लस का क्यू ओ एस दोनों में कोंड का चिन्ह लगा देना आगे देखो चुकि यहाँ पर माइनस बचा है तो हम माइनस वाला पद बाद में लिखते हैं प्लस वाला पहले लिखते हैं तो इस तरह से हमें लिख सकते हैं आर ओ एस इक्वल कोंड क्य QoS-PoS यह हम लिख सचते हैं आप सभी जानते हो इसमें कोई मैंने चेंजिंग नहीं किया है सिर्फ कल्कुलेशन किया है जो कि आप जानते हो नाइंथ में पहुंच गयो अगर आपको यह कल्कुलेशन भी नहीं आता कैसे आ गया तो आप सुनने से सिखरता क्वाली मैं देखिए जिसमें एकदम बेसिक से सिखाया जाता है अब ही हम नंबर दिखाएंगे आप उस पर कांटक्ट करिए अगर कोई भी आपको करी है तो तो इसको मैंने डीटियल में लिख लिया अब यहां से हमें सिर्फ और सिर्फ एंगल आर ओएस निकालना है तो देखो भाई यह दो इधर ले जाओगे न तो भाग में हो जाएगा यानि कॉन क्यू ओ ऐस माइनस कॉन पी ओ एस नीचे दो हो जाएगा इस तरह से ऐसे हो जाएगा हम इसमें काम कर सकते हैं वाण अपान टू कामन लिश सकते हैं तो r o s इक्वल हो जाएगा half और ये हो जाएगा क्यों क्यू ओ एस एंड क्योंड फी o s देखो आपका वही आगया जो आपको सिद्ध करना था अब नीचे लिख दो आप इती सिद्धम या फिर हिंदी में आप लोग ऐसे लिख रहे हो अताह सिद्ध हुआ hence proved, ठीक है, नीचे लिख देना, आता हा, सिद्ध हुआ, यही तो सिद्ध करना था न, तो कितना आसान है आप इसे कर लोगे, हाँ, इसमें अगर आपने basic concept नहीं सीखे हैं, जैसे कि रैखी की यूगम क्या होता है, आसन कौन क्या होता है, रैखी की यूगम को इंगलिस में linear pair बोलते हैं, आप जनते हो, तो, और, complete angle क्या होता है, यह सब चीजें आपको basic concept आना चाहिए, geometry का तब आप कर पाओगे, चुकि जो इस्टार्टिंग में आपको चीजें बताई गहीं, अगर आपको आएगा, तब आपको समझ में नहीं आएगा, यह कैसे हो गया, ठीक है, जैसे अभी, मैंने इस नहीं पर दो कॉंड जोंड करके तो तीसरा कॉंड आया था, यह सब भी हमने स्टार्टिंग में आपको बताया कैसे होता है, जैसे मैंने बताया था एक लाइन है बड़ी सी, अगर उसको बीच में से दो पार्ट में तो दोड़ दें, तो दोनों के करें,